तो क्वेश्चन में क्या दिया है ये देखते हैं कि difference between compound interest and simple interest है टू ट्वेंटी एट रुपीज है। For a certain sum of money eight percent क्या है उसका पर एनम इंटरेस्ट है और रेट है one one by two percent. कब? एक बार उसको कंपाउंडिंग किया गया है हाफ ईयरली और दूसरी बार Simple interest पे दिया हुआ है। Simple interest का कंप्यूटर क्या ईयरली, Simple interest में क्या ही फर्क पड़ता है, ईयरली करो या क्या करो, कैसे करेंगे देख लीजिए। आर का जो वैल्यू है ये क्या है एट परसेंट, एट परसेंट। तो फिर आर इफेक्टिव किसके लिए, Simple interest के लिए कितना हो जाएगा? देखिए एक साल का तो एट परसेंट आ गया, दूसरे साल में क्या पूरा गया है? नहीं, छह महीने ही गया ना, तो छह महीने के लिए क्या करना पड़ेगा, हाफ करना पड़ेगा, एट का हाफ फोर हो जाएगा, तो ट्वेल्व परसेंट आ गया। तो जब सी आई निकालने जाएंगे तो हमें फोर परसेंट सॉरी ट्वेल्व परसेंट निकालना पड़ेगा, सी आई नहीं एस आई निकालने जाएंगे तो ट्वेल्व परसेंट निकालना पड़ेगा। फोर सी आई, अगर हम सी आई की बात करें तो कंपाउंडिंग क्या हुआ है, हाफ ईयरली हुआ है, तो जो आर निकालने वाले हैं ना वह eight by two four percent, ये फोर परसेंट पर साइकिल हो गया है। डेढ़ साल में टोटल तीन साइकिल होगा छः महीने का। तो आर इफेक्टिव निकालने के लिए जो हम फॉर्मूला यूज करने वाले हैं, अगर तीन आता है तो क्या हो जाता है, X plus Y plus Z plus X Y plus Y Z plus Z X, और इसको डिवाइड करना होता है हंड्रेड से, फिर आपका क्या आ जाएगा एक्स वाई जेड, इसको किससे डिवाइड करेंगे, एक दो एक पे चार शून्य से, ऐसे निकालते हैं हम आर इफेक्टिव। तो आर इफेक्टिव जो आपका compound interest हो रहा है फोर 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 पुट करेंगे तो यहाँ पे ट्वेल्व आ जाएगा, four into four sixteen, three times करने से फोर्टी एट आ जाएगा बाई हंड्रेड, और फोर को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करने पे आ जाएगा सिक्सटी फोर डिवाइडेड बाई एक दो तीन चार। यहाँ से जो आंसर आ रहा है आ रहा है twelve point four eight six four percent का। तो देखिए अगर कंपाउंडिंग हाफ ईयरली किया है तो जो नेट रेट आया है वो है twelve point four eight six four percent. Simple interest पे जब दिया था तो रेट आया है ट्वेल्व परसेंट। तो जो चेंज आया ना, या फिर चेंज के प्लेस पे डिफरेंस लिख लीजिए, डिफरेंस कितने का है दोनों में, तो आएगा कि zero point four eight six four percent का डिफरेंस है। इसी का वैल्यू क्वेश्चन में दिया है टू टू एट करके, तो हमें जो चाहिए वो सौ परसेंट का वैल्यू चाहिए, तो कितना आ जाएगा टू टू एट पे एक दो तीन चार जीरोस डिवाइडेड बाई फोर एट सिक्स फोर और हंड्रेड परसेंट के लिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दिया। अब ये कैलकुलेशन करके देखना है, ये वैल्यू आ जाएगा आपका कितना, four six eight seven five. यहाँ पे थोड़ा सा आप अप्रोक्सीमेशन कर सकते हैं, डायरेक्टली भी कैलकुलेट कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। तो जो काम की चीज़ है ना इसमें, वो ये था आपका आर इफेक्टिव निकालने का फॉर्मूला, ये आप ध्यान में रहे। तो उम्मीद है चीज़ें क्लियर हो गई होगी। अगर कोई समस्या है तो या तो आप कमेंट सेक्शन में पूछिए, या फिर जो टेलीग्राम का डेडिकेटेड डाउट ग्रुप है वहाँ पे अभी आप पूछ सकते हैं। तो अगर ये वीडियो ने किसी भी तरह से आपको मदद पहुंचाई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पे सारे बेस्ट PYQ का Solution मिलेगा आपको डिटेल में। और अगर हम यहाँ पे कोई कॉन्सेप्ट डिस्कस करते हैं तो उठाएंगे बेसिक से, लेके जाएंगे टॉप तक। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए Solution के साथ और एक नए कॉन्सेप्ट के साथ।